हेलो दोस्तों, welcome to my YouTube channel. हम सभी जान रहे हैं कि अभी सर्दी का सीज़न चल रहा है और इस मौसम में हमारी इम्यूनिटी वीक होने लगता है। तो आज मैं आपके लिए calcium, iron, protein, minerals, vitamin से भरपूर healthy लड्डू का रेसिपी लाई हूँ। लड्डू के खाने से हमारे शरीर में एनर्जी देने के साथ साथ हमें कई बीमारियों से लड़ने में हेल्प करेगा और हमारे इम्यूनिटी को भी बूस्ट करेगा। तो आइए आज का हेल्दी रेसिपी लड्डू शुरू करते हैं। हमें चाहिए 250 ग्राम तिल। इसमें iron, protein, जिंक भरपूर मात्रा में होता है। मैं वाइट वाला तिल का इस्तेमाल कर रही हूँ। 250 ग्राम मूंगफली ली हूँ। अब मैं 250 ग्राम काजू ली हूँ। 200 ग्राम बादाम ली हूँ। लगभग 4 टेबल स्पून देसी घी ले रही हूँ। 5-6 छोटी इलायची ली हूँ और लगभग 200 ग्राम रावा गुड़ ली हूँ। अब हमें कढ़ाई में 1 चम्मच घी डाल देना है। जब घी गर्म हो जाए तो इसमें तिल डाल देना है और तिल को अच्छी तरह से भूनना है। इसे लगातार इस तरह से भूनते रहना है ताकि यह जले नहीं। ठंड के मौसम में तिल का इस्तेमाल ज़रूर करना चाहिए दोस्तों। यह हमारे बॉडी को हीट प्रोवाइड करता है और हमारे हड्डियों को भी मजबूत करने में मदद करता है और हमारे सर दर्द, जुकाम में भी यह हेल्प करता है। बच्चों को भी ठंड के मौसम में तिल से बना हुआ चीज़ें खाने को ज़रूर देना चाहिए। इससे उनकी सर्दी, खांसी और जुकाम ना हो और उनका ग्रोथ अच्छा से हो। दोस्तों, तिल में सेसामिन नाम का एक ऑक्सीडेंट पाया जाता है जो कैंसर कोशिकाओं को बढ़ने से रोकता है। तिल में डाइटरी protein और एमिनो एसिड जैसे पदार्थ पाए जाते हैं जो बच्चों की हड्डियों के विकास को बढ़ावा देता है। जब तिल से चिट चिट का आवाज़ आने लगे तो अब यह भून गया है। अब इसे निकाल लेती हूँ। फिर हमें इसी तरह से बादाम और काजू को भी भून लेना है। कढ़ाई में 1 चम्मच घी डालकर जब घी गर्म हो जाए तो काजू और बादाम डालकर इसे भी भून लेना है। दोस्तों, भूनते वक्त बीच बीच में इसे चलाते रहना है ताकि यह अच्छा से भून जाए। हम सभी लोग जानते हैं कि ड्राई फ्रूट्स हमारे लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। बादाम खाने से दिमाग भी तेज़ होता है। बादाम में उच्च स्तर का फाइबर पाया जाता है। इसमें विटामिन ई प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। और दोस्तों इसमें ओमेगा 3 भी पाया जाता है। बादाम को ड्राई फ्रूट्स का राजा कहा जाता है। और दोस्तों यह हमारे इम्यूनिटी को काफ़ी ज़्यादा मजबूत करता है। मुट्ठी भर काजू में शरीर के लिए ज़रूरी protein, irons, calcium, magnesium, sodium, zinc, vitamin B and C मिलता है, जो हमारे बॉडी को न्यूट्रिशन चाहिए। यह एक मुट्ठी काजू से भरपूर हो जाता है। तो दोस्तों आपने देखा कि ये लड्डू आपके लिए कितने सारे फायदे लाने वाले हैं। दोस्तों अब यह भून गया है, अब निकाल लेना है और हमें इसी तरह से मूंगफली को भी भून लेना है। मैं अलग-अलग सबको भून रही हूँ ताकि सब अच्छे से भून जाए। एक छोटी चम्मच घी डालकर जब घी गर्म हो जाए तो मूंगफली डाल दें और इसे अच्छे तरह से भूनें। हम सभी जानते हैं दोस्तों, मूंगफली तो सेहत का खजाना है। इसमें विटामिन डी होता है जो हमारे बोन को काफ़ी मजबूत करता है। इसमें विटामिन ई और BC होता है। मूंगफली खाने से पेट की समस्या दूर होती है। और दोस्तों इसमें ओमेगा 6 से भरपूर मूंगफली हमारे चेहरे को भी कोमल रखने में मदद करता है। और तो और मूंगफली को लगातार सेवन करने से खून की कमी दूर होता है। दोस्तों जो लोग दूध नहीं पीते हैं या उन्हें पीना पसंद नहीं है तो आप अपने डाइट में दूध के जगह पे मूंगफली का इस्तेमाल करें। यह आपको calcium और विटामिन डी को पूरा करेगा। अब देखिए दोस्तों यह भून गया है। अब हमें सभी को ग्राइंड करना है। अब मैं तिल को जार में डालकर ग्राइंड कर देती हूँ। हमें इसे बिल्कुल फाइन मिक्सचर नहीं तैयार करना है, हमें इसे हल्का दरदरा रखना है। तो देखिए यह कैसा पीसा है, यह हल्का दरदरा है। दोस्तों देखिए बिल्कुल इसी तरह का मिक्सचर बनाना है। ज़्यादा फाइन करेंगे तो लड्डू अच्छा नहीं बनेगा। दोस्तों अब मैं ये थोड़ा सा ड्राई फ्रूट्स अलग कर रख रही हूँ, मैं इसके बाद में यूज़ करूँगी। दोस्तों अब मैं सारे ड्राई फ्रूट्स को भी जार में डालकर इसे ग्राइंड कर लेती हूँ। बल्कि इस तरह से यह ग्राइंड हो चुका है, इसे निकाल लेते हैं। और दोस्तों इसी तरह हम अब मूंगफली को भी जार में डालकर इसे भी ग्राइंड कर लेते हैं।
अब इसे मैं हल्का दरदरा रखूँगी। देखिए यह भी पीस गया है। मूंगफली को भी निकाल कर एक बर्तन में रख लेते हैं। अब हम कढ़ाई में एक चम्मच घी डालकर घी गर्म हो जाए तो इसमें गुड़ डाल देना है। गुड़ को इस तरह से चलाते रहें। जब यह पतला हो जाए या इस तरह से हो जाए तो आप इसमें सारे इंग्रेडिएंट्स तिल, मूंगफली, ड्राई किया हुआ पाउडर डाल दें। और दोस्तों रखें कि यहाँ हम मिक्सचर सब डाल लें तो हमें इसे फटाफट सारे मिक्सचर को मिक्स कर लेना है। अगर देर हो जाए या अच्छे से मिले नहीं तो लड्डू अच्छे से नहीं बनेंगे। अब मैं इसमें जो ड्राई फ्रूट्स रखी थी उसे दरदरा पीस कर मैं इसमें डाल दे रही हूँ ताकि यह ऊपर से अच्छा दिखे और इसका टेस्ट और बढ़िया हो जाए। और मैं भुना हुआ तिल भी डाल दे रही हूँ। अच्छी तरह से मिला ले और इसे गरम-गरम ही कोई बर्तन में निकाल कर लड्डू बनाने लगे, क्योंकि अगर यह ठंडा हो जाएगा तो लड्डू नहीं बन पाएंगे। दोस्तों आप अपने हाथ में हल्का सा घी लगाकर इसे फटाफट लड्डू बना ले। मैं इसे फटाफट लड्डू बना रही हूँ। इस तरह से सारे लड्डू आप फटाफट बनाकर रख लें। ठंडा होने से पहले ही आपको सारे लड्डू बना लेने हैं। मैं सारे लड्डू बना चुकी हूँ। देखिए सारे लड्डू बन गया है या देखने में अच्छा लग रहा है। अब मैं आपको एक तोड़ कर भी दिखा देती हूँ। तो दोस्तों लीजिए, calcium, iron, vitamins और एनर्जी से भरपूर लड्डू बनकर तैयार हो गया है। ठंड के मौसम में हर रोज़ या एक लड्डू खाने से आपके शरीर में खून की कमी, कमजोरी, थकान, सर दर्द, खांसी और आपकी हड्डियों को मजबूत करने में मदद करेगा और साथ साथ में आपकी इम्यूनिटी को भी बूस्ट करेगा। तो दोस्तों अगर आपको आज का वीडियो अच्छा लगा तो लाइक, कमेंट, शेयर ज़रूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें।